हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज हम बनाएँगे maggi, वो भी डिफरेंट तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने थ्री टीस्पून जितना सोया सॉस ले लिया है एक बड़े बाउल में। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे one and half table spoon जितना रेड चिली सॉस। और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे one and half table spoon जितना ग्रीन चिली सॉस। अब इन सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे साइड रख देंगे या हम maggi बनाने वाले हैं थ्री पैकेट का। तो चलिए शुरू करते हैं। इन सारी पैकेटों को हम कट कर लेंगे और maggi को एक प्लेट में रख लेंगे। और इसका टेस्ट मेकर जो है उसे हम साइड रख देंगे, इसे हम बाद में यूज़ करने वाले हैं। अब यहाँ कढ़ाई को हम गैस पे डालेंगे, इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप जो यूज़ करते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज को चॉप करके डाल दिया है। थोड़ा हम इसे चला लेंगे एक दो बार। अब इसमें हम गाजर ऐड कर देंगे और मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च को चॉप करके यूज़ किया है। आप यहाँ अपने पसंद की और भी कोई सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे नमक। नमक टेस्ट मेकर में भी होता है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा नमक आपको यूज़ नहीं करना है, बस थोड़ा ही नमक यूज़ करें। और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे टमाटर, उसे भी मैंने चॉप करके यूज़ किया है। अब टमाटर पूरी तरीके से गल जाए और सब्जियाँ हमारे अच्छे से भुन जाए तब तक चलाएँगे। और यहाँ पे मैंने रेड चिली पाउडर यूज़ किया है, थोड़ा ही कम मैंने यूज़ किया है, वन टीस्पून जितना। इसे अब चला लेंगे। और यहाँ पे अब मैंने हल्दी यूज़ किया है। इन सारी चीज़ों को मिलके तीन से चार मिनट अच्छे से पकाएँगे। सारी सब्जियाँ बहुत ही अच्छे से भून चुकी है, तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है दो कप जितना पानी और इसमें उबाल आने देंगे हम। इसमें हमने जो टेस्ट मेकर अलग करके रखा था तीन पैकेट, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अब चला देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं इसमें उबाल भी आना शुरू हो गया है, तो अब हम maggi को इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पे कर देना है लो लो हीट पे। अब हम इसे maggi को बहुत अच्छे से पकने देंगे। आपको इसे दबा के तोड़ना नहीं है, बस थोड़ा पानी में उबाल आने पर ये खुद ही अच्छे से सेपरेट हो जाता है।
तो हम थोड़ा इसे ढक देंगे लो हीट पे। अब हम धीरे धीरे इसे पकने देंगे और बीच बीच में इसे ओपन करके हम मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं ये सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो अब इसी तरीके से ऊपर नीचे करके हम इसे मिक्स करेंगे और फिर से ढक देंगे और लो हीट पे ही अब हम इसे चलाएँगे। बस आपको बीच बीच में ओपन करके इसे ऊपर नीचे करके मिक्स करना और आप देख सकते हैं इसका पानी बहुत हद तक ड्राई हो गया है। तो अब फ्रेंड पूरी तरीके से पानी ड्राई हो चुका है, हमारा maggi भी अच्छे से पक चुका है। तो अब हमने जो सॉस तैयार किया था वो हम हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब सॉस के साथ इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाइए, बहुत ही अलग तरीके से maggi बन के तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। तो आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम यहाँ पे गैस को कर देंगे बंद और इसे ढक करके दो से तीन मिनट हम छोड़ देंगे। इसी बीच मैंने इसमें थोड़ा धनिया का पत्ता और स्प्रिंग ऑनियन मैंने ऐड किया है। स्प्रिंग ऑनियन आपका ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और आपस में इसे अच्छे से मिक्स कर दिया मैंने। अब इसे हम फिर से ढक देंगे और गैस को बंद कर देंगे। दो मिनट छोड़ने के बाद अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा maggi. इस तरीके से अब आपने बहुत बार बनाई होगी, एक बार इस बार इस तरीके से भी बना के देखिए। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो ज़रूर टैप करें। धन्यवाद।